हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से ट्रेड कर रहे होंगे। मैं जानता हूँ कि आप सब मेरे से थोड़ा नाराज़ होंगे क्योंकि मैं काफ़ी लंबे समय से आप सबसे दूर रहा इसके लिए, और मैं उसके लिए आप सबसे माफ़ी चाहता हूँ और आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि मैं कभी आपसे दूर नहीं होऊंगा, हमेशा आपके साथ रहूँगा। और मुझे भी पता है कि मेरे ना होने पर आप लोगों के इतने सारे मैसेजेस जो कि मैं नहीं पढ़ पाया हूँ, और इस चीज़ का मुझे दुख भी है, पर कोई बात नहीं, इसको हम दोबारा से कंटिन्यू करेंगे और आप सभी के साथ एक दोबारा नई शुरुआत करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब मेरा साथ देना, और मैं आपसे एक प्रॉमिस करता हूँ कि मैं आपका साथ छोड़कर नहीं जाऊँगा, मैं हमेशा आपके साथ रहूँगा और आपकी जितनी प्रॉब्लम सॉर्ट हो सकती है मैं उसे सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। चलिए, आज की जो हमारी ये वीडियो होने वाली है, ये सिर्फ मैं आपको जो अपकमिंग स्टॉक्स हैं स्विंग के लिए मैं वो कुछ बताऊंगा कि जो आप देख सकते हैं ब्रेकआउट वाले स्टॉक हैं जो आपको 8 to 10% देने की काबिलियत रखते हैं अपकमिंग डेज के अंदर, ठीक है। और साथ साथ इस वीडियो को एंड तक देखना, ताकि इस वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारे पास पिछला हमारा जो चीज़ छूट रही थी उस चीज़ को हम किस तरीके से आगे सॉल्व करने वाले हैं। लाइक मुझे पता है कि हमारे पास Chartink का कोई अलर्ट नहीं आ रहा, ठीक है, और हमारे पास जितनी भी स्ट्रेटजीज वगैरह बनाई है उसके ऊपर क्या रिजल्ट चल रहा है, एंड जो हमारे अलर्ट ग्रुप्स हैं उसके अंदर भी कोई अलर्ट नहीं आ रहा क्योंकि हमारा Chartink का सिस्टम थोड़ा हिल गया है, क्योंकि IFTTT अब पेड हो चुका है इसके रिगार्डिंग भी, ठीक है। तो फिलहाल उससे पहले हम अपने आज के वीडियो को कवर कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको आगे का जो होने वाला है वो आने वाले वीडियोस के अंदर धीरे धीरे बताते रहूँगा, ठीक है। तो फिलहाल आज की जो वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं। कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जो आपको अपकमिंग डेज में 8 to 10% देने की काबिलियत रखते हैं। पहला स्टॉक हमारे पास आता है जैगल पेपर ओशन, ठीक है। अगर इसको देखेंगे तो ये थोड़ा सा लेट हो चुका है क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी जो हमारी स्ट्रेटजी है वो पुरानी ही रहेगी, क्योंकि मैं उसी पे काम किया हूँ और उसी पे मेरा काफ़ी हद तक कंट्रोल है। हम लोग GF pattern को ही फॉलो करते हैं, GF pattern plus Hilega Milega plus price action, और साथ में कुछ इंडिकेटर भी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से मिला के उसको और परफेक्ट बना सकते हैं। तो पहला जैगल, जैगल में हमारी एंट्री बनती 12th तारीख को, ठीक है, 12 तारीख को हमारी एंट्री बनती, पर क्योंकि ये ऊपर जाएगा और दोबारा से अभी कहीं ना कहीं दोबारा उसी लेवल पर हमें मिल रहा है, तो अभी भी ये ज़्यादा लेट नहीं हुआ, हम इसको कंसिडर कर सकते हैं। अगर हम इसे यहाँ पे भी कंसिडर करेंगे तो हमारा जो SL है वो हमारा जस्ट SL ये वाला पॉइंट होने वाला है। तो अगर इतने से SL के लिए हम इसमें कंसिडर कराना, आप अगर एंट्री बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, ठीक है।
और अगर देखेंगे तो कि हमें कितना इसके अंदर कितनी हमें परसेंटेज वाइज अगर मिल सकती है तो देखेंगे हम लोग इसके अंदर आराम से 10%, 9 to 10% के आसपास ले सकते हैं। तो हमारे लिए इतना काफ़ी होगा स्विंग के लिए। चलिए अगला स्टॉक अगर हम देख लेते हैं। अगला स्टॉक मेरे पास है पराग मिल्क फूड इंडस्ट्रीज। इस स्टॉक को पिक करने का मेरा मेन मोटिव ये था कि इसके अंदर हमारे पास देख सकते हैं हमारे पास कहीं ना कहीं प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा नीचे यहाँ इस वाली कैंडल पे एक हमारे पास एक जीएफ पैटर्न बना है, प्लस प्राइस जो अब है वो एक कंसोलिडेशन एरिया के अंदर जा रही है। अब अगर ये प्राइस ब्रेकआउट होती है तो हम एक बहुत छोटे एसएल के साथ इसके अंदर हम एक एंट्री बना सकते हैं। ये जो पॉइंट हमारा होगा ये पॉइंट हमारा एसएल वाला एरिया हो जाएगा, यहाँ कहीं हमारी एंट्री होगी और इस पॉइंट तक अपन टारगेट रखेंगे, जो कि अगर मैं कंसीडर करूँ तो इस पॉइंट तक हमारे आराम से अराउंड 6.5 हमारे पास टारगेट बनने को मिल सकता है। ठीक है, अगर 6.5% के लिए इसको कंसिडर करना चाहें तो आप 6.5% के लिए कंसिडर कर सकते हैं इस स्टॉक को भी। ओके, जो हमारे पास थर्ड स्टॉक आ रहा है वो हमारे पास है मैक्स इंडिया। अब इसे कंसिडर करने का मेन मोटिव ये है क्योंकि ये ऑल टाइम हाई के ऊपर चल रहा है, प्लस इसने जो इसका जो हमारे पास जो रेंज था उसको ब्रेकआउट करने के बाद एक रिटेस्ट हुआ और रिटेस्ट होने के बाद हमारे पास एक ये कैंडल बन रही है जो कि एक जीएफ पैटर्न बन रही है। प्लस हमारा Hilega Milega स्टिल पॉजिटिव है। और अगर वॉल्यूम की बात करी जाए तो जो रेड कैंडल की वॉल्यूम है वो हमारे पास कम है रादर देन की जो हमारे पास ग्रीन वॉल्यूम है वो हमारे पास ज़्यादा है। तो यहाँ पर भी एक छोटा सा पॉइंट बनाया, मतलब कि तो यहाँ पर भी एक छोटी सी एंट्री बनाई जा सकती है बहुत ही छोटे एसएल के साथ। एसएल जो हमारा होगा वो हमारे ये लाइन के नीचे हमारा एक पॉइंट मतलब 282 के आसपास हमारा एसएल कंसिडर किया जाएगा। ओके, तो इससे भी हम एक कंसिडर कर सकते हैं। अगला स्टॉक अगर देख लेते हैं, अगला स्टॉक हमारे पास आता है मुंजल शोवा। अब देखो मुंजल शोवा एक बहुत ही अच्छे पैटर्न के साथ में नजर आ रहा है। एक चीज हमेशा याद रखना कि जो भी मैं ब्रेकआउट बोल रहा हूँ तो उसे ब्रेकआउट होने देना। ब्रेकआउट का मतलब होता है कैंडल की ब्रेकिंग, जो उसकी कैंडल की हाई है वो ब्रेक हो रही है, ना कि उसका जो हमें गैप अप हमें देखने को मिल रहा है। जो कैंडल हो वो ब्रेक होनी चाहिए, इस कैंडल का हाई जो है वो ब्रेक होना चाहिए, ये नहीं कि ओपनिंग यहाँ कहीं हो जाए, उसे हम ब्रेकआउट नहीं कंसिडर करते। ओके, उस चीज़ को हम सीधा गैप अप बोलते हैं। ब्रेकआउट मतलब जो कैंडल के हाई पर लोग बैठे थे उनके एसएल जाना। ओके, ये चीज़ को बहुत ध्यान रखना है, जब इनके एसएल जाते हैं तो प्राइस में तेजी से मोमेंटम ऊपर की ओर आता है। ठीक, तो इस स्टॉक को भी हम कंसिडर कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने बीच में बोला था कि हम अगर साथ में हमारा Price Action देखेंगे तो हमारा Price Action बहुत अच्छा बन रहा है। नीचे सपोर्ट पे बार बार प्राइस थी ऊपर जा रही है और ऊपर की जो ट्रेंड लाइन है वो भी कहीं ना कहीं अब वहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना है, बस इंतजार करना है ब्रेकआउट का। अगर कल ये ब्रेकआउट दे देता है हमें तो वेल एंड गुड, और हमारे लिए ये काफ़ी बेटर होगा। जो हमारा एसएल होगा, एसएल हमारे पास जस्ट ये वाली कैंडल का लो हम लोग इसको एसएल रख के ट्रेड कर सकते हैं। और हमारे पास Hilega Milega ये पॉजिटिव है और वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम बाकी दिनों से काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। प्लस अगर मैं इसमें इंडिकेटर की बात करूं जो कि हमारे पास कन्वर्जेंस वाला अगर यूज़ करें देखेंगे तो प्राइस हमारे पास क्या है, जो हमारे पास ऑलरेडी कन्वर्जेंस हो रहा है यहाँ पर कैंडल्स के बीचों बीच। ओके, अगर कंसिडर करेंगे तो हमारे पास जो कैंडल दिख रही है वो हमारे पास 20, 50, 100, 200 EMA के ऊपर क्लोज होती हुई नजर आ रही है, जो कि एक और प्लस पॉइंट हमारे लिए हो जाता है। ठीक है, तो अगला स्टॉक अगर देखेंगे तो अगले जितने भी हमारे स्टॉक होंगे वो कन्वर्जेंस भी बना रहे होंगे, प्लस Price Action भी उनका बेटर होगा, तो इन स्टॉक को हम ज़्यादा कार कंसिडर करेंगे। ठीक है, अगला स्टॉक हमारे पास आ रहा है बगेरिया इंडस्ट्रीज का। अगर बगेरिया को देखेंगे तो सबसे पहले हमारे पास दिख रहा है कन्वर्जेंस पूरा प्रॉपर बन रहा है। ओके, और Price Action की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे हमारे पास एक ग्राउंड फ्लोर का पैटर्न भी बन रहा है, Hilega Milega राइजिंग है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा है। तो इसमें जो हमारा एसएल होगा, हमारा एसएल जस्ट ये रेड कैंडल के नीचे हम इसमें एसएल रख सकते हैं और इसके ऊपर हम लोग एंट्री बना सकते हैं। देख सकते हैं जैसे कि हमारे एक ट्रेंड लाइन भी बन रही थी ऊपर की ओर, और जैसे ही ये अभी ब्रेकआउट अगर हमें देखने को मिलता है तो हम इसके अंदर एक एंट्री कंसिडर कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास आता है ग्लोबल सरफेस का। अब अगर ग्लोबल सरफेस अगर देखी जाए तो ये भी कहीं ना कहीं एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है और ये हमारे पास एक ग्राउंड फ्लोर पैटर्न बना सबसे पहले, और उसके बाद अगर देखेंगे Hilega Milega हमारा राइजिंग के अंदर है और वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है। और देखो हमारे पास ये हमारे पास पूरा जो पैटर्न है बना हुआ है और ये जो ट्रेंड लाइन है ये भी कहीं ना कहीं ब्रेक होने को रेडी है। जैसे ही ब्रेक हो तब जाके हमें एंट्री बनानी है। और अगर हम बात करें इसकी तो ये भी हमारे पास काफ़ी हद तक ये इसके ऊपर जाता है। जब ये ब्रेकआउट अगर दे देगा तो हम मतलब कि ये जो हमारी कैंडल है ये सबके ऊपर निकल जाएगी और कहीं ना कहीं कन्वर्जेंस की फॉर्मेशन हो जाएगी। अगर कन्वर्जेंस की अगर दिखाऊं तो यहाँ पे अगर देखेंगे कन्वर्जेंस यहाँ पर भी बना हुआ है हमारे पास और यहाँ पर एक बनने को रेडी हो रहा है। तो कन्वर्जेंस के बाद हमें हमेशा एक अच्छी मोमेंटम देखने को मिलती है। अगर बात करें कन्वर्जेंस की, तो कन्वर्जेंस के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, अगर आपने नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हैं, जिसे हम महासंगम कहते हैं। तो मतलब जब हमारे पास सारी की सारी कैंडल्स आके, मतलब कि सारे के सारे EMAs आके एक जगह आके मिल जाती है, उसे हम लोग महासंगम बोलते हैं। उसके ऊपर मैंने स्कैनर भी बनाया हुआ है, आप स्कैनर जाके देख सकते हैं। ओके, चलो अगला स्टॉक जो हमारे पास आता है और इसके अंदर भी हमारे पास जो हमारा एसएल होगा जस्ट वो ये वाला होगा, यानी 207 208 के आसपास का एसएल रखेंगे। तो चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक पर, जो कि हमारा है सेंचुरी प्लाई का। अब अगर सेंचुरी प्लाई को अगर हम देखें तो हमें दिख रहा है कि पहली बात प्राइस, अगर Price Action की बात करी जाए तो ये लगातार रेजिस्टेंस फेस कर रहा था प्राइस, और रेजिस्टेंस फेस करने के बाद बार बार लगातार ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। और अगर बात की जाए वॉल्यूम की तो वॉल्यूम लास्ट कैंडल का हमारे पास काफ़ी अच्छा है, Hilega Milega स्टिल पॉजिटिव है। एंड अगर मैं इसमें कन्वर्जेंस की बात करूं तो कन्वर्जेंस देखेंगे प्रॉपर प्राइस के अंदर एक कन्वर्जेंस रेडी हो चुका है, जो कि हमारे पास बढ़िया। अब इंतजार करना है कि अगर ब्रेकआउट हो जाए तो वेल एंड गुड, बहुत ही अच्छी बात है। बस इस कैंडल के लो के साथ हम इसके अंदर ट्रेड बना सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ स्टॉक थे हमारे पास, 4-5 स्टॉक, मतलब 5 या 6 स्टॉक है हमारे पास जिसे आप कंसिडर कर सकते हैं आने वाले 8 से 10 दिनों के लिए। चलो, तो ये तो हो गए हमारे पास जो हमारे स्विंग स्टॉक्स हैं। अब अगर बात की जाए चार्टिंग की, देखो चार्टिंग में हमारे पास अलर्ट्स अभी नहीं आ रहे हैं। क्यों नहीं आ रहे? क्योंकि हमारा जो IFTTT वाला हमारा वेब हुक था वो ऑलरेडी पेड हो चुका है, ठीक है, तो इस करके वो नहीं आ रहा। मुझे इसका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा पहले, और उसमें आप लोगों की हेल्प चाहिए होगी, जो कि मैं अभी आपको बताऊंगा अपकमिंग वीडियो के अंदर। और जितने भी हमारे पास जो मैसेजेस हैं आप लोगों के अनरीड पड़े हैं, मैं सारी की सारी कोशिश करूंगा जितना जल्दी हो सके आपको रिप्लाई देने की, और दोबारा से अपने हमारे जो हमारा अलर्ट ग्रुप है, हमारा प्लस चार्ट हब ग्रुप है, एंड इस चीज़ को जल्दी जल्दी हो सके उसको रिजॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा और इस पर मैं पूरे तरीके से काम करूंगा, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thanks for watching and once again यार सॉरी फॉर the delay.